हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने चैनल हिंदी मिरर पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक है ध्वनि सिद्धांत यानी कि ध्वनि संप्रदाय। आपको इससे पहले मैं रीति संप्रदाय और जो है अलंकार संप्रदाय करा चुकी हूँ और ये जो टॉपिक है ये आपके बीए में भी आता है, एमए में भी आता है, साथ में ये नेट के जो है आपका सिलेबस वहाँ भी ये आता है। और वैसे आजकल जो आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं उसमें भी ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इस टॉपिक में आपने एमसीक्यू तो आज आजकल आप कर ही रहे हैं, यूट्यूब पर भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ बिंदुज या कुछ आपको तथ्य बोल सकते हैं, पॉइंट बोल सकते हैं, इस तरह के तथ्य आपको मिलेंगे, शायद आपने ना पढ़े हों और कुछ आपने पढ़े हुए होंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी मिलेंगे जो आपने नहीं पढ़े होंगे। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखें, हो सकता है आप जो ना पढ़े हों और यहाँ आपको मिल जाए, यहाँ पर आपकी खोज ख़त्म हो जाए और वे जो पॉइंट हैं और आपके एग्ज़ाम में एज ए इट आ जाए। ठीक है, तो वीडियो ज़रूर देखें। वो पीजीटी और टीजीटी के लिए मैंने ख़ासतौर से बनाई है। वैसे तो ये टॉपिक जो है सभी से संबंधित है, नेट में भी है ये सिलेबस सिलेबस में और बीए के सिलेबस में, बीए के तीनों साल के सिलेबस में है, एमए में भी है। तो ये टॉपिक ऐसा है, भारतीय काव्य शास्त्र और पाश्चात्य काव्य शास्त्र, ये आता ही है, यहाँ से क्वेश्चंस बनते ही हैं हर उसमें। ठीक है, तो हमने अलंकार कर लिया है, रीति कर लिया, आज ध्वनि है। चलो शुरू करते हैं। ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक आनंदवर्धन है, सभी को पता है, ये कॉमन आपका पॉइंट हो चुका है। ध्वन्यालोक के ग्रंथ के रचयिता है आनंदवर्धन, ये भी पता है सबको। अब यहाँ देख लीजिए, वाच्य तृणीय यनी व्यंग्य के है ध्वनस्ति काव्य भूतम वाच्यार्थ अधिक रमणीय चमत्कार व्यंग्यार्थ की ध्वनि को कहते हैं। किसका कथन है? ये विश्वनाथ का कथन है। बहुत अच्छा पॉइंट है, ये तो आपको पता है, ये तो कॉमन हो चुका है, तो सबका पढ़ा हुआ है। जो बच्चे पीजीटी टीजीटी दे, देने जा रहे हैं उनकी तैयारी अच्छे से होगी, ये पॉइंट तो उन्हें पता ही होंगे, लेकिन ये शायद ना पता हो तो नोट डाउन कर लें। अगला पॉइंट देख लीजिए, चारुत्व कृश निबंधना निबंधना ही वाच्यो व्यंग्यो प्रधान्य विवक्षा। जब व्यंग्यार्थ वाच्यार्थ की अपेक्षा अधिक चारुता पादक या उत्कर्ष होता है तभी ध्वनि होती है। यह कथन किसका है? यह कथन भी आनंदवर्धन का। वैसे तो ध्वनि से संबंधित आनंदवर्धन जी के ही बनते हैं पॉइंट, लेकिन इनसे अलग भी कुछ बनेंगे, आगे चलेंगे जब आप देखेंगे। चलिए आगे देख लीजिए, यथार्थ शब्दों व तमर्थ सुपर्जसे निकरते स्वार्थो व्यंग्यर्थ है काव्य विशेष ध्वनि रीति सुरभि कथित है। जब शब्द अपने अर्थ को या अर्थ अपने अर्थ स्वयं अपने को गुणीभूत या गुण के करके विशेष अर्थ को व्यक्त करे तो उस प्रतीयमान अर्थ को विद्वान ध्वनि कहते हैं। यह कथन किसका? यह कथन भी आनंदवर्धन का है। चलिए आगे चलते हैं। ध्वनि शब्द का प्राचीनतम प्रयोग किस ग्रंथ में मिलता है? तो शायद ये बिल्कुल यूनिक प्रश्न है आपके लिए, तो अथर्ववेद में मिलता है। यहाँ पर देख लीजिए, ये अथर्ववेद में मिलता है। हमारा पेन नहीं आएगा अगर हम यहाँ पर ऐसे करेंगे तो। चलिए आगे चलते हैं।
अगला पॉइंट देख लीजिए, अगला तथ्य, मुख्य तथ्य आपका है ध्वनि लोक का टीका, ध्वनि लोक लोचन किसने लिखी? अभिनव गुप्त ने। थोड़ा इसको शॉर्ट करते हैं। अब देखिए, अभि अभिधा के अंतर्गत ही लक्षणा व्यंजना को समाहित कर किस ध्वनि विरोधी आचार्य ने अपने को विचित्र अभिद्यावादी कहा? तो यह कहा कुंतक ने। ठीक है, मैंने कहा था ना आनंद वर्धन से भी अलग आपको ध्वनि से संबंधित पॉइंट्स या तथ्य प्राप्त होंगे, तो ये कहा था कुंतक ने। बहुत अच्छा पॉइंट है, इसको आप नोट डाउन करिए। ध्वनि सिद्धांत का प्रादुर्भाव व्याकरण के स्फोट सिद्धांत से हुआ, ये पॉइंट आपको ये नोट करना चाहिए। ध्वनि सिद्धांत का प्रादुर्भाव यानी कि उत्पत्ति किस तरह से हुआ? व्याकरण के स्फोट सिद्धांत से हुआ। स्फोटवादियों ने शब्दों के अभ्यंतर रूप को स्फोट कहा है, जिसे अर्थ स्फुटित हो वही स्फोट है। ध्वनि स्फोट का बाह्य रूप है। ध्वनि क्या है? स्फोट का, स्फोट जो हम करते हैं बोलते हुए जो आवाज़ें आती हैं वह क्या है? वह बाह्य रूप है। ठीक है, ये बहुत अच्छी जानकारी है और जो बीए की बुक है फाइनल की, वहाँ पर भी इसकी जानकारी है, साथ में जो है एमए की बुक में भी इसकी जानकारी है, साथ में नेट के सिलेबस में तो है ही, और आपका पीजीटी टीजीटी सिलेबस सिलेबस में भी है। तो पढ़ते रहिए सब जितने भी तैयारी कर रहे हैं जिस भी कंपटीशन की। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ये संयोग वियोगाभ्य करुण जनते स स्फोट शब्द जय शब्दों ध्वनिरचित बुधे। व्याकरण के संयोग और वियोग से खुलने और बंद होने से जो स्फोट उपजानित होता है उसे, उसी शब्द शब्द को विद्वानों ने ध्वनि कहा है। कथन किसका है? तो यह कथन है भर्तृहरि का। किस आचार्य के अनुसार जो ध्वनि पदार्थ की प्रतीति कराता है उसे शब्द कहते हैं, तो ध्वनि ही शब्द है। अब इसका यहाँ पर देखते हैं आगे और डिटेल। प्रति प्रति पदार्थ को लोके ध्वनि शब्द इत्युच्यते, किसने कहा है ये? पतंजलि ने। यहाँ पर इसकी हिंदी है और यहाँ पर इसका संस्कृत में दिया गया है, तो ये पतंजलि ने कहा है। ध्वनि वाणी के चार रूप कौन से हैं? परा, पश्यंती, मध्यमा, वैखरी में से कौन सा रूप है? ध्वनि के वाणी के चार रूपों में कौन सा है? वैखरी, वैखरी है। ठीक है, वैखरी है। फिर आगे है स्फोट वाणी के चार रूप परा, पश्यंती, मध्यमा, वैखरी में कौन सा रूप है? तो इसकी डिटेल यहाँ पर अगले पेज पर आपको मिलेगी कौन सा है, मध्यमा। ठीक है, यहाँ पर देखिए मध्यमा है। फिर है व्याकरण से, व्याकरण ने वाक वाणी के कितने प्रकार माने हैं? उन्होंने चार प्रकार माने हैं। कौन कौन से प्रकार हैं? एक तो परा है, एक पश्यंती है और एक मध्यमा है और एक वैखरी है। ठीक है, ये बहुत अच्छा पॉइंट है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। आनंदवर्धन का समय है नवीं शती का मध्य। ध्वनियालोक चार उद्योतों में विभक्त है और इसकी रचना कारिका एवं वृत्ति के रूप में हुई है। ये पॉइंट आप नोट डाउन करिए कि ध्वन्यालोक चार उद्योतों में विभक्त है। ठीक है, ध्वन्यालोक पर दो प्राचीन टीकाएं कौन कौन सी है? लोचन जो कि अभिनव अभिनव गुप्त द्वारा रचित है तथा चंद्रिका, ये अज्ञात नाम है, व्यक्तिकृत है। ठीक है, दो टीकाएं लिखी गई हैं ध्वन्यालोक पर और ये पॉइंट आप जरूर नोट कर लें उद्धतों वाला।
अगला देख लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न आ चुका है कई बार। आनंदवर्धन ने व्यंग्यार्थ के तारतम्य के आधार पर काव्य के कितने भेद किए हैं? बहुत अच्छा पॉइंट है, इसको नोट डाउन ज़रूर करें। तीन भेद दिए, ध्वनि, गुणीभूत गुणीभूत और व्यंग्य चित्र। गुणीभूत, व्यंग्य और चित्र, ये तीन भेद उन्होंने दिए हैं। चलिए आगे देखते हैं, आनंदवर्धन ने ध्वनि के कितने प्रकार दिए हैं? यहाँ पर उन्होंने क्या बताया है? काव्य के भेद, ठीक है। यहाँ पर क्या भेद है? ध्वनि के कितने प्रकार हैं? तीन हैं, वस्तु ध्वनि, अलंकार ध्वनि और रस ध्वनि। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि अलंकार है, रस है और ये ध्वनि के प्रकार हैं। चलिए आगे देखते हैं, ध्वनि। आनंदवर्धन ने ध्वनि के तीन प्रकाश, वस्तु ध्वनि, अलंकार ध्वनि, रस ध्वनि में किसे किस काव्य के परम तत्व के रूप में मान्यता दी है? तो उन्होंने रस ध्वनि को मान्यता दी है किसके रूप में? काव्य के परम तत्व के रूप में। उन्होंने प्रकार तो तीनों दिए हैं, लेकिन उन्होंने परम तत्व किसको माना है? रस ध्वनि को माना है। किसके लिए? काव्य के लिए। अभिनव गुप्त ने ध्वनि के कितने भेद किए हैं? उन्होंने किए हैं थर्टी फाइव, यानी कि पैंतीस। किस आचार्य ने तात्पर्य शक्ति को ध्वनि से अभिन्न मानकर तात्पर्य के अंतर्गत ही ध्वनि का विवेचन करते हुए तात्पर्य के तीन भेद किए हैं? तो वे कौन से हैं? अभि अभिधीयमान, प्रतीयमान तथा ध्वनि रूप तात्पर्य। ये किसने किए हैं? भोजराज ने। बहुत अच्छा पॉइंट है और ये पॉइंट शायद आपको आज तक कहीं भी नहीं मिला हो। चलिए आगे देखते हैं, किसने ध्वनि या व्यंग्यार्थ को तात्पर्य से अभिन्न अंग माना है या भिन्न माना है? तो ये भी भोजराज ने माना है। किसने ध्वनि या व्यंग्यार्थ को तात्पर्य से, ठीक है, तात्पर्य क्या है भोजराज, याद रखना, जहाँ तात्पर्य आए तो वहाँ पर कौन है? भोजराज जी। किस ध्वनिवादी आचार्य को ध्वनि प्रस्थान परमाचार्य के रूप में प्रतिष्ठित किया जाता है? तो यह किया जाता है मम्मट को। बहुत अच्छा पॉइंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए आगे चलते हैं, आगे पॉइंट क्या क्या है और तथ्य क्या क्या है मुख्य। पंडित राज जगन्नाथ ने काव्य के कितने भेद किए हैं? उन्होंने चार भेद किए हैं, उत्तमोत्तम, उत्तम मध्यम और अधम। ठीक है, बहुत अच्छा पॉइंट है ये। आचार्यों ने व्यंग्यार्थ की प्रधानता, गौणता, भाव के आधार काव्य के कितने भेद किए हैं? उन्होंने तीन भेद किए हैं, उत्तम, मध्यम और अधम। ठीक है, हिंदी में ध्वनि के शास्त्रीय स्वरूप का सर्वप्रथम विवेचन किसने किया? ध्वनि के शास्त्रीय स्वरूप के बारे में पूछा गया है, तो यह किया है चिंतामणि ने। बहुत अच्छा पॉइंट है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। अगला देख लीजिए, आधुनिक काल के प्रारंभिक समय में सेठ कन्हैयालाल पोद्दार ने काव्य कल्पद्रुम के नामक ग्रंथ की रचना की, जो आगे चलकर रसमंजरी और अलंकार अलंकार मंजरी के रूप में प्रकाशित हुआ। ये भी बहुत अच्छा आपका पॉइंट है एग्जाम के लिए। पंडित रामदहिन मिश्र ने काव्यलोक प्रकाशन काल इतना है इसका 1942 काव्य दर्पण नामक ग्रंथ की रचना की। किसने की? पंडित रामदहिन मिश्र ने। इसको जरूर नोट डाउन करें, ये पूछा जा सकता है इसका काव्य दर्पण, ठीक है, काव्य लोग भी पूछ सकते हैं।
अगला है आचार्य विश्वेश्वर रचित ध्वन्यालोक 1950 ईस्वी में हुआ कि हिंदी भाषा की विस्तृत भूमिका लिखकर किसने ध्वनि सिद्धांत का पुनर्मूल्यांकन किया? तो ये थे डॉक्टर नगेंद्र। ठीक है, बहुत अच्छा पॉइंट है ये भी। प्रमुख ध्वनि विरोधी आचार्य हैं मुकुल भट्ट, प्रतिहारे, प्रतिहारेंदु राज, भट्टनायक, धनंजय धनिक, कुंतक और महिम भट्ट। ये क्या है? ध्वनि विरोधी आचार्य हैं। और लेकिन प्रमुख ध्वनिवादी आचार्य कौन है? वो है मम्मट, अभिनव गुप्त, पंडित जगन्नाथ। ये ध्वनिवादी आचार्य हैं और ये सभी को है विरोधी आचार्य हैं। आगे देख लीजिए, अभिदा अभिधावृत्ति मार्तिका नामक ग्रंथ की रचना किसने की? ये की मुकुल भट्ट ने। किस ध्वनि विरोधी आचार्य ने ध्वनि का अंतर्भाव लक्षणा के अंतर्गत किया है? इसका प्रश्न नेक्स्ट पेज पर देखेंगे हम। ये जितना भी मैंने यहाँ समझाया ये आपकी समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। इसका है मुकुल भट्ट। आपका जो वो वाला पॉइंट है पिछले पेज का, उसका आपका उत्तर हो जाएगा मुकुल भट्ट, ठीक है। उद्भट कृत काव्य अलंकार सार संग्रह की टीका लघुवृत्ति का प्रणयन किसने किया? प्रतिहारेंदु राज ने किया। बहुत अच्छा पॉइंट है ये। किस ध्वनि विरोधी आचार्य ने ध्वनि सिद्धांत का खंडन करते हुए इसका आ, इसका अंतर्भाव अलंकार में किया? प्रतिहारेंदु राज ने किया। शायद ही आज प्रतिहारेंदु राज आपने पढ़े हों। हृदय दर्पण नामक ग्रंथ की रचना किसने की? भट्टनायक ने। बहुत ही महत्वपूर्ण है, 99 को मैं इसको मान के चलिए अपने एग्जाम में। धनंजय रचित दशरूपक की टीका अवलोक के रचयिता कौन है? ये भी धनिक है। धनंजय से आप समझ जाना कि धनिक है, ठीक है। ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है, ये आ चुका है एग्जाम में कई बार। चलिए आगे देखते हैं। आगे है, किस ध्वनि विरोधी आचार्य ने तात्पर्य शक्ति में ध्वनि का अंतर्भाव सिद्ध किया है? तो ये भी धन धनंजय धनिक ने किया है, ठीक है। किस ध्वनि विरोधी आचार्य ने व्यंजना का अंतर्भाव अभिधा में किया? तो यह कुंतक ने किया। ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा आपका पॉइंट है। आगे देख लीजिए, व्यक्ति विवेक के रचयिता कौन है? 99 इसको डाल के चलिए प्रश्न को। फिर अगला देख लीजिए पॉइंट आपका, अगला पॉइंट है, किस ध्वनि विरोधी आचार्य ने अनुमान या अनुमिति में ध्वनि के समस्त भेदों का अंतर्भाव सिद्ध करने का प्रयास किया? तो यह किया महिम भट्ट ने। क्या पूछा गया है? किस आचार्य ने अनुमान या अनुमिति दोनों ही एक चीज़ है, ठीक है, ध्वनि के समस्त भेदों का अंतर्भाव सिद्ध करने का प्रयास किया, तो यह प्रयास किया था महिम भट्ट ने। चलिए आगे देख लीजिए, हिंदी वक्रोक्ति जीवित की भूमिका किसने लिखी? तो यह लिखी डॉक्टर नगेंद्र ने। बहुत अच्छा पॉइंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अनुमानवादी आचार्य कौन है? महिम भट्ट है। अनुमानवादी अनुमान यहाँ आपने सुना ही है, ठीक है, यहाँ भी महिम भट्ट थे और यहाँ भी महिम भट्ट, याद रखना अनुमान अनुमिति सब महिम भट्ट से संबंधित है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर आपके सारे पॉइंट्स ये ख़त्म हो चुके हैं और मुझे लगता है जितने भी तथ्य मैंने आज बताए हैं ये सारे आपको तो ये तथ्य आपको पसंद आए होंगे और इनमें से कुछ को आपको देखकर लगा होगा कि ये तो टॉपिक हमने पढ़ा ही नहीं, ये तथ्य तो हमने पढ़े ही नहीं, ये महत्वपूर्ण बिंदु तो हमने अभी तक कहीं देखे ही नहीं थे। लगा होगा शायद आपको, और लगा है तो लाइक एंड शेयर तो बनता है, करिए लाइक एंड शेयर और HINDIMIRROR के साथ ऐसे ही जुड़े रहिए नए नए कंटेंट के लिए और नए नए। अब मैं आपके लिए एमसीक्यू भी शुरू करूँगी। मैं सोच रही हूँ सबसे पहले आपको जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो दे दूँ, क्योंकि एमसीक्यू में क्या होता है, संपूर्ण तथ्य नहीं आ पाते हैं, उसमें कहीं कहीं से हम उठा लेते हैं एमसीक्यू और जो है आपको पीडीएफ बन जाती है, तैयार हो जाती है। लेकिन ये तथ्य आपको एक सीक्वेंस वाइज मिल रहे हैं, तो ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप इनको याद करते हैं तो एमसीक्यू तो ऑटोमेटिकली आपके हो ही जाएंगे जब आपको ये चीज़ें, आपका कंटेंट या कंसेप्ट जो है क्लियर हो जाएगा। इस कंटेंट के थ्रू आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तो एमसीक्यू तो आप धड़ाधड़ करेंगे और नंबर भी आपका एकदम उसे आएगा। ठीक है, तो लाइक एंड शेयर करिए और HINDIMIRROR के साथ जुड़े रहिए।